दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पोल कैसे खड़े करें profile शीट का शेड बनाते समय और पोल के ऊपर कैंची किस तरह से फिटिंग करनी है, इसी के बारे में आज की टोटल बात होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। मेरा नाम है मोली सिंह और आप देख रहे हैं S S fibre glass and fabrication works. सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूँ ये शेड का साइज तो 90 लेंथ है, जो विड्थ है ये 24 फीट है। तो ये हमारे जो पोल हैं ये 22-22 फीट पे लगे हुए हैं। ये पोल का आपस का जो डिस्टेंस है यह है 22 फीट है बाहर से बाहर का। यहाँ से इस साइड से उस साइड से जो डिस्टेंस है ये 22 फीट का है। इसके ऊपर शीट आएगी 24 फीट की। ये हमारी परलिन की पाइपें हैं और इसके अलावा जब हमें इसको लेवल करना है तो लेवल में आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे देखें तो सबसे पहले पोल देखेंगे। यहाँ पे देखें नीचे से नीचे बोल्ट लगा रखा है एक, नीचे भी बोल्ट लगा हुआ है, ऊपर भी बोल्ट लगा हुआ है। यहाँ पे इतना गैप दिया हुआ है। और आगे दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आपको थोड़ा सा ज़्यादा गैप दिखेगा और कहीं कहीं पे जो ये हमारे पोल है ये बिल्कुल टच है। ये देखें, ये बिल्कुल बेस के साथ टच है नीचे पूरा। तो ये क्यों है और इसे कैसे हम चेक करते हैं पोल की हाइट और पोल सीधा खड़ा है या टेढ़ा है, ये कैसे चेक करते हैं वो बताता हूँ सबसे पहले आपको। इसके लिए हमें इसे हम बोलते हैं साल, ये है साल, तो इससे चेक करते हैं। चलिए ये हमारा जो पोल है इसे हम चेक करेंगे। ये सारे पोल एक एक करके चेक कर करके लगाए गए हैं। ये देखें, ये बिल्कुल लेवल में है। ये बताएगा कि पोल जो है हमारा ऐसे ऐसे टेढ़ा तो नहीं है। यहाँ पे आप करीब से देखेंगे, यहाँ से देखेंगे जो लट्टू है वो पूरा एकदम टच हो रहा है, बिल्कुल हवा की वजह से थोड़ा हिल रहा है अभी, लेकिन बिल्कुल सही है, हवा चल रही है इसलिए हिल रहा है। तो ये इस साइड से चेक हो गया। अभी हम इस साइड से चेक करेंगे। यहाँ पे देखें, ये पोल को सीधा देखने के लिए हम इसका उपयोग करते हैं। बाकी हमारे पास एक और लेवल भी होता है, उससे भी चेक कर सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा बेटर है। तो ये हो गया हमारा साल। साल की सहायता से हम सभी पोलों को एकदम लेवल में सीधा सीधा खड़ा करते हैं। अब बात आ जाती है ऊंचा और नीचा। कोई पोल ऊंचा लग जाता है, कोई नीचे हो जाता है, तो उसको कैसे चेक करेंगे। तो पोल को एक ही लेवल में लगाने के लिए हमारे पास होती है एक लेवल पाइप, जिसमें पूरा पानी भरा जाता है और पाइप का एक साइड से पानी निकाल के, पाइप के दो छोर होते हैं। हमने यहाँ पे एक निशान लगा रखा है। इस निशान से ये जो प्लेट है इसका 36 इंच डिस्टेंस है यहाँ से। ये निशान से हमने लेवल पाइप की सहायता से ये वाला निशान मिलाया हुआ है, ये निशान मिलाया हुआ है और वो निशान से ये भी निशान मिला हुआ है और इसके बाद यहाँ पे भी निशान है, देखें ये रहा छत्तीस इंच पे। तो ये लेवल पाइप से ये वाले निशान लगते हैं और इसी की वजह से जो आप देख रहे हैं ना, कोई कोई जो पोल है हमारा प्लेट है जो बिल्कुल टच हो रखी है और कहीं कहीं पे इस तरह से गैप आया हुआ है, ये ये गैप। तो ये जो नीचे का बेस है, जो राजमिस्त्री है जो ये पिलर बनाते हैं, उनसे हल्की फुल्की कमी शमी रह जाती है, जिसकी वजह से हमें फिर से लेवल करना पड़ता है। हमारी जो ये पाइप है ये वाली, ये पंद्रह फीट की है, सभी पाइप जो है पंद्रह फीट की है। तो पाइप की हाइट और लेवल करने के लिए हम वाटर लेवल का यूज़ करते हैं। जो राजमिस्त्री है, जो सिविल वर्क वाला मिस्त्री है, उससे कभी कभार थोड़ा बहुत इसमें फ़र्क रह जाता है। जैसे यहाँ से ये प्लेट बिल्कुल टच है, लगभग छः एम एम हाइट पे है, लेकिन ये जो सेकंड प्लेट है इसमें लगभग पंद्रह एम एम का डिस्टेंस है यहाँ पे, इस जगह पे। तो ये जो सिविल वर्क वाला मिस्त्री है, राजमिस्त्री है, उसकी तरफ से उन्नीस इक्कीस का फ़र्क रह जाता है, जिससे हमें अपने लेवल पाइप से लेवल करना पड़ता है। तो ये हो गया हमारा पोल को लेवल करने का तरीका। अब बात करते हैं कैंची की। कैंची देखने के लिए हमें ऊपर जाना पड़ेगा, इसके लिए हम सीढ़ी का यूज़ करेंगे और ऊपर जाके मैं आपको कैंची दिखाता हूँ। तो दोस्तों अभी हम आ गए हैं ऊपर और यहाँ पे आप देख सकते हैं कैंची को फ़िलहाल पोल के ऊपर रख के ये पत्ती के साथ वेल्डिंग किया गया है, क्योंकि कैंची की पाइप गोल है। आप कोशिश करें कैंची भी चौरस पाइप की हो, ऊपर जो परनल लगे वो भी चौरस हो। यहाँ पे क्या है, पोल तो गोल है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये कैंची जो है पार्टी की तरफ से ये पाइप ला के दी गई है कस्टमर की तरफ से, तो हमें यही इसी की कैंची बनानी पड़ी। बाकी स्क्वायर पाइप में होती तो और ज़्यादा बढ़िया हो जाता। हालांकि ये भी बहुत मजबूत है, मजबूती में कोई फ़र्क नहीं है। मिस्त्री को वेल्डिंग करने में ही दिक्कत आती है गोल पाइप में। और इसके ऊपर परनल के लिए जो पाइप लगाएंगे वो दो चार की है। अब फिर से हर पंद्रह पंद्रह फीट पे ये पोल लगे हुए हैं। ये जो आप पोल देख रहे हैं नब्बे फीट लेंथ में सात पोल दिए हुए हैं। सात पोल के ऊपर सात कैंची है, सात पोल इधर है, सात पोल सामने की साइड में। पोल की बात करूं तो पोल जो है सारे के सारे पंद्रह फीट हाइट के हैं ये पोल, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो कैंची है, कैंची की ऊपर वाली पाइप में स्लांट है। दोस्तों ये जो बीच का डंडा आप देख रहे हैं ये बाईस इंच का है ये वाला, तो ये उधर जाके जीरो हो जाता है। सामने की साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे जीरो हो जाता है। तो बाईस फीट की ये कैंची है, चौबीस फीट इसके ऊपर शीट लगनी है, जो कि लगभग नौ इंच इधर से बाहर रहेगी शीट, और profile शीट नौ इंच आगे वाली साइड से बाहर रहेगी। और ये जो बाईस इंच का डंडा है ये आगे जाके जीरो हो जाता है, मतलब कि बाईस इंच की ढलान है इस शेड के अंदर। और कैंची बनाते समय और फिटिंग करते समय आपको इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखना है कि ये जो पोल है, इस पोल की भी पंद्रह फीट है यहाँ से, और आगे की साइड से भी सेम पंद्रह फीट हाइट दी हुई है। और उसके बाद है दोस्तों, ये जो नीचे का पाइप है, यहाँ से आप देखेंगे तो सारे पाइप एक लेवल में है। कल को यदि आपको नीचे से डाउन सीलिंग करवानी है, कुछ हीट इंसुलेशन, कुछ जुगाड़ लगवाना है, डाउन सीलिंग करवानी है, गर्मी बहुत होती है, इसके चलते काफ़ी सारे लोग जो हैं वो डाउन सीलिंग करवाते हैं, तो डाउन सीलिंग करवानी है तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। यदि आप किसी कारीगर से शेड बनवा रहे हैं या आप खुद कारीगर हैं, खुद से बना रहे हैं, तो आपके पोल एक ही साइज पे होने चाहिए, एक जितनी हाइट पे होने चाहिए, लेकिन कैंची में ढलान होनी चाहिए। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं, ऊपर वाली पाइप में ढलान है, नीचे वाली पाइप यहाँ पे भी वही लेवल है और बीच में भी वही लेवल है और एंड पे भी वही लेवल है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज के इस वीडियो से आपको काफ़ी ज्ञान मिला होगा। बाकी एवरी संडे रात को नौ बजे मैं लाइव आता हूँ। इस शेड की यदि आप कंप्लीट वीडियो देखना चाहते हैं प्राइस के साथ, लोहा कितना लगा, शीट कितने रुपए की लगी, हमारी लेबर कितनी है, तो उसके लिए आप नीचे कमेंट करना, मैं इस पर भी आने वाले दिनों में कंप्लीट वीडियो लेके आऊँगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।